Hello, welcome to exam sena सोच जीतने की one word substitutions का Part-17 पांच नए एक्सप्रेशंस के साथ हाजिर है। आइए शुरू करते हैं। पहला एक्सप्रेशन है a body of persons appointed to hear evidence and give their verdict in trial. किसी केस में सबूतों को सुनकर उस पर फैसला देना। ये काम जिस बॉडी को सौंपा जाता है, पब्लिक में से कुछ लोग चुने जाते हैं और उनको अपॉइंट करके एक बॉडी तैयार की जाती है, ऐसी बॉडी को ज्यूरी कहते हैं। Fourth option jury. Association एक ऐसे ऑफिशियल ग्रुप को कहते हैं जिनका एक ख़ास मकसद होता है, एक पर्टिकुलर पर्पस से वो लोग इकट्ठा होते हैं, एक दल बनाते हैं, वो एसोसिएशन है। Council a group of people जिनको चुना जाता है to govern an area such as a city और अ डिस्ट्रिक्ट। किसी सिटी या डिस्ट्रिक्ट को गवर्न करने के लिए जो लो-, जो लोग चुने जाते हैं उनके उस ग्रुप को काउंसिल कहते हैं, जैसे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स वगैरह। बार, बार कहते हैं the profession of a barrister, पेशा बैरिस्टर का, वकील का, या a lawyer in a higher court, यानी कि हायर कोर्ट किसी ऊंची कोर्ट का, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जो लॉयर है उसको भी बार कह सकते हैं। दूसरा एक्सप्रेशन है one who walks on rope. इसके लिए जो करेक्ट वर्ड है वो है फनैम्बुलिस्ट। फनैम्बुलिस्ट का मतलब होता है one who walks on a tight rope और स्लैक रोप, जो रस्सियों पर चलता है। अपहोल्स्टर का मतलब होता है जिसका काम है फर्नीचर को सॉफ्ट मटेरियल या कपड़े से ढकना, उसको अपहोल्स्टर कहते हैं। एक्रोबैट का मतलब होता है, ये भी काफ़ी हद तक फनैम्बुलिस्ट के जैसा है, इसमें भी अलग-अलग तरह से कर्तव्य दिखाते हैं लोग, जो वो आदमी, वो एंटरटेनर, वो अलग-अलग तरह से कर्तव्य दिखाता है, जिम्नास्टिक दिखाता है, वो एक जिम्नास्ट होता है, उसको एक्रोबैट कहते हैं, वो शानदार एक तमाशा दिखाता है। एविएटर कहते हैं a person who flies in aircraft, जो जहाज उड़ाता है, एयरक्राफ्ट उड़ाता है। तीसरा एक्सप्रेशन है अ फोर फुटेड एनिमल, यानी कि चार पैर वाला जानवर। इसके लिए जो करेक्ट वर्ड है वो है quadruped. Quadruped is the correct answer for this expression. Tetrapod का मतलब होता है एक ऐसा जानवर जिसके चार हाथ पैर होते हैं, लिम्स, या जो डिसेंडेड है फोर लिम्ड एंसेस्टर से, जिसके एंसेस्टर्स पूर्वज रहे हों चार हाथ पैर वाले, जैसे स्नेक या वेल। पॉलीपेड कहते हैं जिसके कई सारे पैर हों, बहुत सारे पैर हों, उनको पॉलीपेड कहेंगे। डबल पेयर्ड, ये बहुत ही अनोखा वर्ड है, ऑप्शन में दिया है, इसका कोई ख़ास मतलब नहीं है।
चौथा एक्सप्रेशन है the study of the origin and history of words, यानी कि शब्दों के ओरिजिन और हिस्ट्री के स्टडी को क्या कहते हैं? यस, एटिमोलॉजी, एटिमोलॉजी कहते हैं। लिंग्विस्टिक्स कहते हैं scientific study of a language, किसी भाषा की साइंटिफिक स्टडी को लिंग्विस्टिक कहते हैं। और वर्बोज कहते हैं जब आप एक से ज़्यादा वर्ड्स या ज़रूरत से ज़्यादा वर्ड्स यूज़ करते हैं किसी चीज़ में तो वो वर्बोज कहलाता है। एंथोलॉजी कहते हैं a collection of poems, stories that have been written by different people and published together in a book. एक बुक में कई सारे कवियों या राइटर के कहानियों को, उनकी कविताओं को एक साथ जमा करके एक किताब की शक्ल में छापना, ये होता है एंथोलॉजी। पांचवा एक्सप्रेशन है that last for a short time, जो बहुत थोड़े समय के लिए लास्ट करता है, जिसकी मियाद, जिसकी ड्यूरेशन बहुत छोटी होती है, उसको क्या कहेंगे? ट्रांजिटरी। इसका एक दूसरा वर्ड सिनोनिम टेम्पररी भी होता है। ट्रांजिटरी मतलब टेम्पररी। आइए देखते हैं रेगुलर। रेगुलर का मतलब है जो कि अक्सर व बेशतर होता है या किया जाता है। रोटरी ऑफ और रिलेटिंग टू और कॉजिंग रोटेशन, यानी कि रोटेशन से जो संबंधित है वो रोटरी कहलाता है। रिपोजिटरी कहते हैं एक ऐसी जगह को जहां भारी मात्रा में किसी चीज़ को जमा किया जाता है। तो ये थे हमारे आज के पांच one word substitutions. होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.